चलिए तो आगे बढ़ने से पहले स्टोरी के ऑथर के बारे में जान लेते हैं कि जो राइटर हैं वो कौन है, क्या है। राइटर का नाम है GeraldDurrell, ठीक है, GeraldDurrell इनका नाम है। ये इस तरीके से ये इनकी पिक्चर है। अभी फ़िलहाल इनकी डेथ हो चुकी है। अराउंड सत्तर साल के थे जब इनकी डेथ हुई है। नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में जन्म हुआ, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में इनकी डेथ हो गई। इंग्लैंड में पैदा हुए थे, ब्रिटिश थे ये, और नेचर से बहुत प्यार करते थे। वाइल्ड लाइफ को इन्होंने काफ़ी कंजर्व करा है और इन्होंने जंगलों के लिए बहुत काम किया है। तो ये एक कह सकते हैं एक बहुत अच्छे ये वाइल्ड लाइफ और एनिमल लवर थे, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ की प्रोटेक्शन के लिए उन्होंने काम किया हुआ है। अगर आप नेट पे डालोगे GeraldDurrell तो आप इनकी वेबसाइट भी है जहाँ पे ये वाइल्ड लाइफ प्रिजर्वेशन के लिए काफ़ी सारे इनके इनिशिएटिव्स हैं। इन्होंने चालीस के आसपास किताबें लिखी हैं। टेलीविज़न पे भी इनकी सीरीज़ आ चुकी हैं, तो अगर आप थोड़ा ढूंढेंगे तो आपको दिखाई देगा। काफ़ी अच्छी सीरीज़ इन्होंने करी है जहाँ पे इन्होंने वाइल्ड लाइफ और एनिमल के प्रोटेक्शन के लिए और एनिमल के प्रति जो उनका प्यार है उसके ऊपर इन्होंने अच्छे से बनाया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। तो ये तो हो गया ऑथर के बारे में। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी story gorilla in the guest room. जैसा कि <clears throat> इसमें ये चार मेन कैरेक्टर हैं, तो हम धीमे धीमे से स्टोरी स्टार्ट होगी, आगे जाएंगे। होता क्या है, मिस्टर डुराल नाम के एक व्यक्ति हैं, ठीक है, ये एनिमल लवर हैं। इनके पास एक फ़ोन आता है, जो फ़ोन आया है वो अफ्रीका से आया है, ठीक है। मतलब कहानी में मालूम पड़ रहा है कि ये अफ्रीका के किसी आइलैंड में है। कहानी में ये अफ्रीका के किसी आइलैंड में है। वहाँ पे इनके पास फ़ोन आता है और जो बंदा फ़ोन करता है वो उनसे कहता है कि आ, मैं एक बेबी Gorilla बेचना चाहता हूँ, क्या आप उस बेबी Gorilla को लेना चाहेंगे? तो मिस्टर डोराल को लगता है कि जो अफ्रीका में ऑलरेडी जो Gorilla हैं वो कम होते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये वाइल्ड लाइफ लवर हैं मिस्टर डोराल, तो ये सोचते हैं कि मुझे इस इंसान से बेबी Gorilla खरीद लेना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, Gorilla ऑलरेडी कम हो रहे हैं, धीमे धीमे ये खत्म हो जाएंगे, इनकी जो स्पीशीज है वो बिल्कुल ही लॉस्ट हो जाएगी। तो क्या करते हैं, <clears throat> ये कहते हैं ठीक है आप मुझे बेबी Gorilla दे दो, कितने का है? तो वो बोलता है बारह सौ पाउंड का है, ठीक है, बारह सौ पाउंड का मैं आपको बेबी Gorilla भेज दूंगा। तो मिस्टर डोराल कहते हैं हाँ ठीक है, एक इसने सही रेट लगाया है, तो मैं बारह सौ पाउंड में बेबी Gorilla <clears throat> इससे खरीद लूंगा। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या होती है, इनके दिमाग में एक डाउट होता है, इन्हें लगता है कि कहीं ये मुझे Gorilla की जगह चिंपैंजी ना दे दे, क्योंकि इन्हें लगता है कि जो ज़्यादातर ये जो जानवर बेचते हैं इन्हें खुद ही आइडिया नहीं होता कि Gorilla और चिंपैंजी में डिफरेंस क्या है। तो ये थोड़ा सा उनको डाउट होने लग जाता है। वैसे मैं आपको बता देता हूँ, देखो ये होता है Gorilla और ये है चिंपैंजी, ठीक है। तो देखने में आप देखोगे बहुत ही सटल डिफरेंस है, समझ में नहीं आ रहा डिफरेंस, एक जैसे ही लग रहे हैं, ठीक है, भाई भाई से लग रहे हैं, लेकिन डिफरेंसेस होते हैं। ये Gorilla है और ये इधर लेफ्ट साइड वाला आपका चिंपैंजी है, ठीक है। तो ये Gorilla है। तो अब बहुत क्लोजली आपको समझ में आएगा कि कि डिफरेंस क्या है। तो यही इनको डाउट होता है मिस्टर डोराल को, कहीं ये मुझे बारह सौ पाउंड में चिंपैंजी ना उठा के दे दे।
बट लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। <clears throat> बाद में मालूम पड़ेगा कि इनको Gorilla ही मिलता है। अब होता क्या है कि इनके पास पैसे होते नहीं है, बारह सौ पाउंड, ठीक है, होते ही नहीं है। तो अपनी बीवी से डिस्कस करते हैं, बीवी कहती है कि बारह सौ पाउंड तो हमारे पास है नहीं है, तुम कहाँ बारह सौ पाउंड का Gorilla ले आओगे। और दूसरा बीवी को भी ये डाउट होता है कि कहीं मालूम पड़ा Gorilla की जगह चिंपैंजी दे दिया तुम्हें। तो मिस्टर डोराल कहते हैं मैं एक काम करूंगा, मैं जितने भी इस अफ्रीका के आइलैंड पे रईस लोग हैं, रिच लोग हैं जो, उन रिच लोगों से पैसे मांगूंगा। तो ये क्या करते हैं, फोन करते हैं अपने दोस्त को और उस दोस्त से कहते हैं कि मुझे जितने भी इस आइलैंड पे रिच लोग हैं उनकी लिस्ट बना के दे। तो इनका जो दोस्त होता है वो उनको ना एक लिस्ट बना के देता है कि भैया ये रिच लोग हैं, ये रिच लोग हैं, ये रिच लोग हैं, ऐसे, ठीक है। तो ये रहे रिच लोग, तो रिच लोगों की लिस्ट बना के मिस्टर डोराल को दे देता है इनका दोस्त। अब मिस्टर डोराल क्या करते हैं, फोन मिलाना शुरू कर देते हैं लाइन से। पहले इसको फोन मिलाते हैं, फिर इसको फोन मिलाते हैं, ऐसे फोन मिलाते हैं जितने भी रिच लोग होते हैं कि भैया तुम मुझे पैसे डोनेट करो, मुझे एक Gorilla खरीदना है, बेबी Gorilla. तो पहला इस बंदे को फोन करते हैं, ठीक है, यहाँ से इन्हें मिल जाते हैं दो सौ पाउंड, चाहिए कितने, बारह सौ। तो ऐसे ही मतलब लंच के टाइम तक कई लोगों को फोन करते हैं, टोटल इनके पास दो सौ पाउंड आ जाते हैं, लेकिन अभी भी कम है, हजार हजार पाउंड कम है। फिर ये लंच के बाद फोन करते हैं मेजर डोजो को, मेजर डोमो को, सॉरी, ठीक है। तो मेजर डोमो को फोन करते हैं, तो मेजर डोमो को ये, जा, ये जानते नहीं थे ज्यादा मिस्टर डोराल, तो इन्हें लगता है पता नहीं यार अब पैसे कैसे पूरे होंगे। लेकिन इनको बहुत ही सरप्राइज होता है कि जो मेजर डोमो है वो सीधा इनको हजार पाउंड डोनेट कर देते हैं, ठीक है, हजार पाउंड डोनेट कर देते हैं। तो अब कितना हो गया, बारह सौ पाउंड हो गया। बारह सौ पाउंड का ही था Gorilla, ये पेमेंट कर देते हैं, Gorilla अपने घर पे ले आते हैं। अब जो Gorilla इनके घर पे आता है वो है एनपोंगो, उसका नाम है एनपोंगो। तो इसी के नाम पे पूरी ये कहानी है, जो कहानी है ना Gorilla in the guest room, तो Gorilla जो है वो एनपोंगो है, ठीक है। तो मिस्टर डोराल क्या है, अब हम देखेंगे जो मिस्टर डोराल हैं इन्होंने एनपोंगो नाम का Gorilla अपने घर में ले आए। ये Gorilla बहुत ही अच्छा है, इसकी हेल्थ बहुत अच्छी है, बेबी Gorilla है और बहुत ही हंसमुख है, ठीक है, हंसी मजाक करता है, बहुत ही लवली है। अब घर में इनके जगह नहीं होती, जो जू होता है इन्होंने अपने आसपास चिड़ियाघर सा बनाया होता है, लेकिन जू में जगह नहीं होती, तो ये उसको अपने GuestRoom में रख देते हैं Gorilla को। तो अब इनके जो बीवी बच्चे हैं वो घबरा जाते हैं, भैया Gorilla आया मारवाड़ देगा, कुछ कर देगा। लेकिन सरप्राइजिंगली फॉर्चुनेटली ऐसा अच्छा निकलता है कि जो Gorilla होता है बहुत ही अच्छा होता है। मैंने बोला ना, जिस Gorilla का जो नेचर है बहुत ही लविंग नेचर है इस Gorilla का, ठीक है, बहुत ही लव, लविंग है और बहुत ही हंसमुख भी है, हंसता रहता है, ठीक है, अच्छा है वो काफी, ठीक है। तो नेचर इसका चीयरफुल है। तो धीमे धीमे ये फैमिली में इनके एडजस्ट हो जाता है, सब कुछ ठीक चलता है। फिर कुछ साल का टाइम निकल जाता है, कुछ साल बाद इन मिस्टर डोराल को लगता है कि अब ये बड़ा हो गया है Gorilla, अब इसको एक फीमेल Gorilla भी चाहिए, ठीक है। मान लो एक तरीके से इनको इस Gorilla की गर्लफ्रेंड चाहिए या इसकी शादी करानी है एक तरीके से, तो फीमेल भी चाहिए, साथ ही चाहिए ना।
तो ये फिर फोन करते हैं उसी को जिससे इन्होंने ये एनपोंगो को खरीदा था, उसी डीलर को फोन करते हैं जो जानवर बेचता है। कहते हैं भैया मुझे अपने Gorilla के लिए एक फीमेल Gorilla चाहिए, तो मैं इसको उसको इंस्टॉलमेंट पे ले लूंगा। तो वो कहता है ठीक है, फीमेल Gorilla मेरे पास नैंडी है, नैंडी नाम होता है, तुम नैंडी नाम की फीमेल Gorilla को ले जाओ। अब ये फीमेल Gorilla नैंडी को लेके आते हैं घर पे, इंस्टॉलमेंट पे खरीदते हैं। लेकिन ये बड़े हैरान होते हैं कि जो नैंडी होती है इसकी हालत ठीक नहीं होती। इसका जो फर होता है, जो Gorilla का, जैसा आपने देखा Gorilla फर है, फर होता है Gorilla के इस पे, तो इसके फर पे जो नैंडी होती है काफी सारे निशान होते हैं, काफी सारे स्क्रैच होते हैं, डरी हुई सी होती है, सहमी हुई सी होती है, ठीक है। आ, तो इससे इन, इनको ये इनडायरेक्टली हिंट मिलता है मिस्टर डोराल को कि जो नैंडी का ट्रीटमेंट है वो ठीक नहीं हुआ, तभी तो फर पे इतने निशान है, तभी तो बेचारी सहमी हुई है, डरी हुई है। कोई इंसान सहमा डरा हुआ तब होता है जब उसके ऊपर कोई टॉर्चर हुआ हो या कोई मुसीबत आई हो बहुत ज्यादा, ठीक है। तो इससे इन्हें अंदाजा लग जाता है कि नैंडी का ट्रीटमेंट ठीक नहीं हुआ, जो इसका ओनर था पुराना, जो जिससे इन्होंने खरीदा है, उसने इसको ठीक से ट्रीट नहीं किया है। फिर कोई बात नहीं, लाके नैंडी को एक अपने केज में, अपने जू में बंद कर देते हैं और एनपोंगो से अलग अलग स्टार्टिंग में अलग ही रखते हैं, साथ नहीं रखते। लेकिन एनपोंगो उसको देखता है और एनपोंगो जो होता है, जो मेल Gorilla है, वो नैंडी को धीमे धीमे लाइक करना स्टार्ट कर देता है। और जैसा मैंने बोला है कि जो एनपोंगो है बहुत ही चीयरफुल है, इसकी जो हरकतें हैं बहुत ही अच्छी हैं, मतलब देखते ही आपको प्यार हो जाएगा। तो धीमे धीमे जो नैंडी है वो भी इसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है एनपोंगो की तरफ, और फिर इनका अच्छा एक बॉन्ड हो जाता है आपस में, इनका यूनियन हो जाता है अच्छा, ठीक है, दोस्ती वोस्ती हो जाती है। कहानी आगे बढ़ती है। अब धीमे धीमे क्या होता है, एनपोंगो एक बार बीमार पड़ जाता है, ठीक है, ये सिक हो जाता है, तबीयत इसकी ठीक नहीं रहती, थोड़ा सा वेट लॉस करना स्टार्ट कर देता है, खाना पीना ठीक से नहीं खाता। तो ये देख के ना मिस्टर डोराल क्या हो जाते हैं, थोड़े से ना बड़े आ, वो या चिंतित हो जाते हैं, ठीक है। तो इनको थोड़ा टेंशन हो जाती है, स्ट्रेस हो जाता है कि यार ये जो एनपोंगो Gorilla है ये सिक हो गया है, मैं इसको लेके आया हूँ और ये बीमार हो गया, खाना नहीं खा रहा। तो इनको स्ट्रेस हो जाता है क्योंकि ये इसको अपने एक तरीके से अपने भाई की तरह रखते थे, ठीक है, इसको जानवर की तरह नहीं रखते थे, एनपोंगो को अपने एकदम ब्रदर की तरह पालते थे, ठीक है। तो ये काफी स्ट्रेस हो जाते हैं क्योंकि इनको फ्रांस भी जाना था। फ्रांस में कुछ इनको जो बीज होती है ना मधुमक्खियां टाइप की, उनका कुछ इनको वहां पे बीज के सिलसिले से जाना था, ठीक, क्योंकि वाइल्ड लाइफ लवर हैं, जाते रहते हैं। तो अब इनको जाना था फ्रांस, वहां पे कुछ बीज से लिंक काम था इनका, लेकिन ये जा नहीं पाते, कहते हैं यार तो इसकी एनपोंगो की हालत बहुत खराब है, मैं जाऊंगा कैसे। लेकिन फॉर्चुनेटली ऐसा होता है कि धीमे धीमे जैसे कि ये ना जो मिस्टर डोराले कुछ खाने लेके आते हैं, फ्रूट, बहुत अच्छे सारे फ्रूट्स लेके आते हैं, वाटरमेलन लेके आते हैं, खाना खा नहीं रहा था ये, ऐसी होता है ना जब आप खाना नहीं खाते हो तो क्या होता है, घर में आपकी मम्मी आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें बना के देती है ताकि आपका मन करे आप कुछ खाओ जब आप बीमार होते हो। तो इसी तरीके से ये फ्रूट्स लेके आते हैं, वाटरमेलन लेके आते हैं। तो एनपोंगो धीमे धीमे वाटरमेलन खा लेता है, अब इसकी तबीयत धीमे धीमे ठीक होना स्टार्ट होती है, वेट गेन करना स्टार्ट करता है, वापस आंखों में चमक आ जाती है। नहीं तो क्या होता है, जब आप बीमार होते हैं आंखें डल डल सी हो जाती हैं, जब ये हेल्दी होता है तो उसकी वापस आंखों में चमक आना स्टार्ट हो जाती है। तो ये देख के मिस्टर डोराल को थोड़ा सा शांति मिलती है कि ये जो है ये ठीक हो रहा है। तो फिर ये देख के ये फ्रांस चले जाते हैं और जब ये वापस आते हैं तो देखते हैं कि जो एन पोंगो है ये बिल्कुल एकदम ठीक हो गया, हेल्दी हो गया, वापस चीयरफुल हो गया और <clears throat> बिल्कुल ही अच्छा हो गया, पहले की तरह हो गया। ठीक है, इस तरह से फिर कहानी आगे चलती है, इनकी फैमिली में एडजस्ट हो जाता है, सब खुश रहते हैं। तो यहाँ पे कहानी पूरी एकदम हमारी यहाँ एंड हो जाती है। अब इस कहानी से हमने सीखा क्या? इस कहानी से सबसे पहले हमने चीज सीखी है, एक फ्रेंडशिप सीखी है, दोस्त दोस्ती सीखी है एक मैन और एनिमल की। जो मिस्टर डोराल हैं और जो Gorilla था, मेल Gorilla, उनके बीच में क्या दोस्ती है, वो बहुत ही कमाल की दोस्ती है। ठीक है, मिस्टर डोराल ने कभी भी उस जानवर को एक जानवर की तरह ट्रीट नहीं किया, उसको अपने GuestRoom में रखा। इसलिए कहानी का नाम यही है, gorilla in the guest room, क्योंकि GuestRoom में कौन रखता है Gorilla, कोई नहीं रखता। लेकिन उन्होंने उसको अपने एक भाई की तरह ट्रीट किया, अब उसको अपने एक फैमिली मेंबर की तरह ट्रीट किया और उसको GuestRoom में रखा, बजाय कि एक केज में रखने के। ठीक है, तो ये फ्रेंडशिप बहुत स्ट्रांग दिखाई है एक इंसान की और एक जानवर की, और उसको बहुत अच्छे से ट्रीट किया। वाटरमेलन लेके आया जब उसकी तबीयत खराब हुई, उसको फ्रूट्स दिए, उसके लिए टेंशन में आ गए, इनको जाना था फ्रांस, लेकिन जब देखा कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है तो ये बहुत घबरा गए थे मिस्टर डोराल। ठीक है, फिर हमें मालूम पड़ता है love for wild life, wild life के लिए इनका काफी प्यार है। इन्होंने अपने आसपास जू बना रखा है, वहाँ जानवरों को रखते हैं, बहुत प्यार से रखते हैं जानवरों को। और जब इनको मालूम पड़ता है कि Gorilla की जो स्पीशीज है वो एक्सटिंक्ट हो रही है, Gorilla खत्म होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं दुनिया में, तो इन्होंने बोला ठीक है मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने बोला कि मैं 1200 पाउंड कहीं से भी अरेंज करके उस बेबी Gorilla को लेके आऊंगा, क्योंकि आगे जाके पता नहीं है Gorilla रहे ना रहे दुनिया में। तो उन्होंने बोला ये मेरा फर्ज है, ये मेरी ड्यूटी है कि मैं इस Gorilla, इन गोरिल्लाओं को बचाऊं। तो उन्होंने कैसे भी करके 1200 पाउंड इकट्ठे कर दिया। तो देखो कितना प्यार है इनको जानवरों से ये दिखाई दिया है। फिर इन्हें ये भी, इसमें हमें ये भी देखने को मिलता है कि हार्श ट्रीटमेंट भी किया जाता है जानवरों का। ठीक है, तो काफी ज्यादा इसमें ये भी दिखाया है, क्योंकि देखो नैंडी जो है फीमेल Gorilla है, उसका जो ट्रीटमेंट किया था जो उसके पुराने ओनर ने, ठीक है, वो ठीक से नहीं किया था, क्योंकि मैंने जैसा कि बताया उसके जब ये लेके आए थे मिस्टर डोराल घर पे, तो उसके फर पे स्क्रैच थे, सहमी हुई थी, डरी हुई थी। तो कहीं ना कहीं हमें ये भी दिखाई देता है कि अभी भी दुनिया में जो जानवरों का है वो हार्श ट्रीटमेंट भी होता है। ठीक है, तो ये इसमें हमें स्टोरी में निकल के आया है। तो गाइज ये था, ये हमने कुछ लेसन लर्न किए हैं। इस समय बहुत अच्छा एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड दिखाई दिया है, एनिमल और मैन के बीच में फ्रेंडशिप दिखाई दी है, और हमें ये भी मैसेज दिया है कि हमें जो एनिमल्स हैं उनके साथ अच्छे से ट्रीट करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि उनका भी इस दुनिया में शायद उतना ही हक है जितना हम लोगों का, ह्यूमंस का है। तो गाइज ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो काइंडली इसको यार सबके साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इन वीडियोस को बनाने में। Have a nice day, bye bye, take care.